हेलो दोस्तों, welcome to cook with Avinash. आज हम बना रहे हैं बिहारी भुजिया आलू। बेसिकली ये बिहार और वेस्ट बंगाल का जो बॉर्डर है, बिहार का, उड़ीसा का जो बॉर्डर है, झारखंड का बॉर्डर है, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा चलती है और फेमस है। हमने एक फ्राई पैन लिया है, उसमें एक टेबल स्पून ऑयल डाला है और उसके बाद हमने हाफ़ टी स्पून जीरा डाला है। ये जीरा हमारा लाल हो गया तो हमने इसमें तीन से चार मीडियम स्लाइस के कट किए हुए आलू लेंगे। ये देखिए, हमने इसको जैसे फ्रेंच फ्राइज़ कट होता है ना, उसी तरह हमने इसको लंबा लंबा कट कर लिया है, सेम आकार में और सेम साइज़ में। तो इस तरह से हमें इसे पाँच मिनट भून लेना है मीडियम फ्लेम पे। गैस का फ्लेम लो नहीं रखना और ना ज़्यादा फास्ट रखना है। अब इसमें हम पाँच मिनट हल्दी डालेंगे। ये हाफ़ टी स्पून हल्दी है दोस्तों, और इसे वापस से हमें तीन से चार मिनट इसी तरह मीडियम फ्लेम पे कुक करना है, जबकि हम जब तक कि हमारे आलू नरम ना हो जाए। ये देखिए, चार मिनट बाद आलू हमारी धीरे धीरे नरम हो गई है दोस्तों। अब हम क्या करना है, हमें एक चार से पाँच गार्लिक क्लीव्स लेना है और चार से पाँच काली मिर्च लेना है और उसे जो है नॉर्मल आप इमाम दस्ते में कूट लीजिए और उसके कूटने के बाद उसे भी हमें इसमें डाल देना है। इसे हम बीच में इसलिए डाल रहे हैं दोस्तों कि जब तक आलू आलू हमारी हंड्रेड परसेंट कुक होगी तब तक हमारी जो गार्लिक है और काली मिर्च है, लहसुन, वो भी पक जाएंगे, वो ज़्यादा लाल नहीं होंगे, जलेंगे नहीं। ये देखिए, पाँच मिनट बाद हमारी आलू एकदम अच्छे से पक चुकी है, भुन के एकदम लाल हो चुकी है। अब इसमें हम चिली फ्लेक्स डालेंगे। आप घर में भी कूट सकते हैं इसे लाल मिर्ची से, या फिर आप रेडीमेड मार्केट से चिली फ्लेक्स ले सकते हैं। ये डालने के बाद हमारी फाइनल आलू की जो bihari aloo bhujiiya है वो डन है। अब इसे हम जो है पाँच मिनट से कुक करके पका लेंगे मीडियम स्लो फ्लेम पे। इससे क्या होगा कि ये पूरी तरह गल जाएगी। अब इसमें हम हरी चॉप धनिया डालेंगे दोस्तों। इस तरह से bihari aloo bhujiiya हमारी बन के रेडी है। आप इसे पूरी या पराठे के साथ सर्व करिए। ये पराठे के साथ बहुत ही अच्छी जाती है और बहुत ही अच्छा स्वाद होता है इसे खाने में पराठे के साथ। और ये बिहार में बहुत ज़्यादा फेमस है दोस्तों, और आप इसे ट्राई करिए, आपको डेफिनेटली ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और दोस्तों, अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आएगा तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा। और आप इसे ज़रूर ट्राई करिए अपने घर पे एक बार बना के। ये बिहारी जो है आलू सूखी भुजिया जो है ये, और ये बहुत ही तीन चार इंग्रेडिएंट्स से बन के रेडी हो जाती है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं हम तब तक के नेक्स्ट वीडियो में, और इसी तरह अपना प्यार बनाए रखिए हमारे चैनल पर।